हमारे देश की कुछ हिस्सों में, खास कर पिछड़े ग्रामिन इलाकों में, महिलाए आज भी घरेलू हिंसा और प्रताडना का शिकार हो रही है और महिलाओं की इनी कुरूतियों से मुक्ति दिलाने के लिए सरकार शौर्यादल का सहारा ले रही है शौर्यादल यानि महिलाओं के ताकत और साहस की पहचान के साथ ही महिलाश शशक्तिकरन के सपने को साकार करने का सबसे ताकतवर हतियार जिसे UN Women और तेजस्वनी ग्रामिन महिलाश शक्तिकरन जैसी संसाओं का सपोर्ट मिल रहा है मैं इसे एक कारिक्रम की रूप में ना देख करके एक अभियान के रूप में एक मिशन के रूप में देखती हूँ जिसके माध्यम से समाज में एक परिवर्तन लाया जा सकता है खास करके सोच में परिवर्तन लाया जा सकता है और इसका एक महत्वपून हिस्सा जो है कि ये सिर्फ महिलाओं का मुद्दा ना हो करके इसमें पुरुश और लड़के भी विशेश रूप से शामिल है तो महिला हिंसा जो है वो सिर्फ महिलाओं की जिम्मेदारी नहीं है पूरे समाज की जिम्मेदारी है और उसमें पुरुशों को जोड़ना बहुत महत्वपून है दरसल प्रदेश के 20 जिलों में शौर्या दल के गठन के सकारात्मक परिनाप सामने आने के बाद सूबे की सरकार प्रदेश के सबी जिलों में शौर्या दल का गठन करने जा रही है जिसके लिए राज़दानी भुपाल के होटल पलाश में शौर्या दल की राज़स्तरिय कारेशाला का आयोजन किया गया जिसमें प्रदेश करकार की महिला एवं बाल विकास मंतरी माया सिंग के साथ ही महिक में के तमाम आला इदिकारी मौजूद रहे इस दोरान शौर्या दल को और सुदरण बनाने के साथ ही महिलाओ की मौजूदा 스िटी को और बहतर बनाने की बात पर जोर दिया गया सिटी को और बहतर बनाने की बात पर जोर दिया गया अफलता की कहानी जब हमने मद्यप्रदेश के मुख्य मंतरी जी को इंटरनेशनल विमेंस डे के अफसर पर दी थी और महिलाओं ने आकर अपनी बातें जब वहाँ शेयर की और बताई वो इतने ज़्यादा अभिवूत हुए और उन्होंने वहाँ पर कहा था इस शौरिया दल का गटन मद्यप्रदेश के 51 पूरे जिलों में होना चाहिए तो अब आगे गठन की परक्रिया पर शुरू करेंगे और इसका जो काम है शौरिया दल का काम है महिला हिंसा है बच्चियों के साथ छेड़ चाड़ की घटनाए हैं घरेलू उतपीडन की बाते हैं नशे के शिकार परिवार जो बरबाद हो रहे हैं साथ ही साथ लोगों की मतला माइंड सेट को बदलना है साथ ही साथ सरकार की जो योजना हैं जरुरत बन परिवारों के लिए उन योजनाओं के बारे में बताना उनको जानकारी देना और वो योजनाओ का सत्प्रतिशत उनको लाब मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है इसको भी सुनषित करना और महिलाओं के अधिकार और कर्टब क्या हैं वो उनको जाने और जानने के बाद उनका इस्तमाल करें उनका उनने लाब मिले तो इस तरीके की और समाजिक कुरूतियां हैं उनसे समाज को मुक्ती मिले ये सारे काम सौरिया दलके हैं एक अच्छा मानस को बदल कर समाज में एक अच्छा सकारात्मक वातावरन तयार करना महिलाओं और बच्चियों के प्रती ये काम सौरिया दलका है और अभी 20 जिलों मे जो गठन हुआ है उस गठन के बाद तो हमारा भी होसला बढ़ा है क्योंकि इन लोगों ने जिस धहरी के साथ जिस द्रड़क्षाशक्ती के साथ परिवर्तन की शुरुवात की है तो आप देखें कि 147 गाउं ऐसे हैं कि जहां पर महिला हिंसा और उसमें कमी आई है कमी आई ह है तो यह बहुत अच्छा प्रयास है कार्यशाला में प्रदेश भर के जीला परियोजना अधिकारियों को बुलाया गया और जमीनी स्तर पर शौर्य दल को और अधिक्रवावी बनाने के लिए बाकाइदा प्रस्रिक्षन भीद दिया गया करें इस पूर में हम बात्रिक करें और जो अन्य मुट्य है समाज के जिसर कि यहां पर भी पता है विविए शर्कों में आप लोगों ने काम किया है नहीं पोल भी छुटे हो रहे हैं उनको हम सम्झित करते हैं और पोशिच करें कि जो सुझादर है उसमें जो सभाद उसमे हम शौरिया को उसे पूरी मुस्तादी से पूरी तेजी सिर्फ जोड़ेंगे और एक निगरानी तंथ के रूप में विक्सित करेंगे कि कहीं पे भी महिलाओं के साथ बच्चियों के साथ आसमानता का विवहार नहों और एक हम समानता पूल समाज का निर्मान के से इस वर्कशॉप में लाडली लक्ष्मी यूजना के में किये गए संचोधन के बारे में भी जानकारी देए लाडली लक्ष्मी यूजना को पहले से जादा पार्दर्शी और आसान बनाने के मकसद से सरकार ने उसमें कई संचोधन किये यानि हित्गराही अब ई-लाडली लक्ष्मी योजना की वैपसाइट के जरिये ही सारी जानकारिया आनलाइन जुटा सके हैं और उन्हें मिलने वाली राशी भी अब पोस्ट आफिस के बजाए सीधे उनके अकाउंट में डाली जाएगी पहले जैसा आप सभी जानते हैं कि प्रेक्रण पंजीबद्ध किये जाते थी पात्र हित्गराही बालिकाओं के और प्रतिवर्ष उसमें एनसी बनाया जाता था लेकिन अब विवस्था में परिवर्तन करके उसको पूरा ऑनलाइन किया गया है खेत्री इस तरपर हित्गराही बालिका का प्रेक्रण स्विक्रत किया जाएगा और बालिका के पैरेंट्स को बालिका को स्विक्रती पत्र दिया जाएगा जो राशी है उनको जिस तरीके से देना है फेज़ वाइस जो भी उसकी फ्रक्वेंसी है वो सीधे खातों में जमा होगी वो प्रमान पत्र बालिका को दे दिया जाएगा और जब बालिका ठारा बरिस्की होगी तो वो संपुन राशी एक मुश्ट उसको मिल जाएगा पिछले कुछ सालों में प्रदेश में महिलाओ की स्थिती लगातार बहतर होते जा रही है जिसका श्रे यकिनन शौर्यदल को भी जाता है जो फ्री की सखी सहलियों के ऐसे समू के रूप में उबरा है जिसने प्रदेश की हर अबला को सबला बनने की हिम्मत तो दी ही है साथी जागरुकता के जरिये समाज की विक्रत सोच को बदलने और महिलाओ के लिए माकूल माहूल तयार करने में बेहत एहम भूमिका भी निभाई है ब्यूरो रिपोर्ट अन्वी न्यूस भूपाल